कि वन्स अगेन जैहिन यो अलोल वल्कम टू माई चैनल तो प्यारे बत्चों इस वीडियो के अंदर हम अप्लिकेशन आफ टेग्नमेटी रेशो का एक बहुत इंपॉर्टन कोश्चन देखने वाले हैं जो बार-बार रिपीट होकर आपके सी बेसी एक्जामनेशन में ह लिठा गया है एन ऑबजर्बर वन् पॉईंट फाईफ मीटर तॉल इस ट्वंटी पॉईंटी पॉईंट फाइब मीटर अवे फ्रों मटी टूमिटर हाई डिटर माइन दा एंगल ओफ ऐलिवेश्चन ऑफ दाप ऑफ दा टावर फ्रॉम दा-ई आई अउबदा तो उस टॉप का आपने एंगल ओफ एलिवेशन निकालना है तो पहले डाइग्राम बनाते हैं डाइग्राम कैसे बनेगा इसका पहले एक तावर ले लिया हमने ठीक है ध्यान से समझना इस कॉश्चन को इंपोर्टेंट है इस टावर की हाइट हमार पास 22 मीटर गिवन है ठीक है इस टावर की जो हाइट है वो 22 मीटर गिवन है हमार पास यही बोला उन्होंने ठीक है और फिर एक परसन खड़ा है दूर जिसकी height हमें given है 1.5 meter और वो tower से कितनी दूर खड़ा है 20.5 away from the tower लिखा है तो यह जो distance है 20.5 meter है ठीक है फिर उन्होंने कहा है कि यहाँ पर इसकी eyes यहाँ पर है क्योंकि face यहाँ होगा तो इसके eyes से जो angle बनेगा ठीक है top of the tower यह वाला angle of elevation हमने निकालना है ठीक है तो यह question इसलिए important बन जाता है क्यों क्योंकि जो observer है उसके जो eyes है eyes से हमें top of the tower का angle निकालना है तो हम सीधा कई बार क्या करते हैं 22 meter को directly ले ले लेते हैं height में consider कर लेते हैं पर होगा क्या हमें इसकी eyes के horizontal ठीक है एक line draw करनी होगी ठीक line draw करने से क्या होगा कि जो यह observer की height है 1.5 meter यह tower की height से क्या हो जाएगी कम हो जाएगी हमें निकालना क्या angle of elevation तो line of side से ठीक है जो eyes का angle बन रहा है वो है यह इस angle को हम कहेंगे angle of elevation हमें यह निकालना है ठीक है तो जब हमें यह angle निकालना है तो सबसे बड़ी चीज क्या है जो observer की जो height है 1.5 वो इस tower की height से हमें क्या करनी पड़ेगी minus करनी पड़ेगी इसको एक वर देख लीज़े यहां तक जो tower की height है वो 22 meter है ठीक है पर अभी जो हमें use होने वाली है वो सिर्फ इतनी है अब यह कितनी होगी 22 meter में से मैं observer की height को क्या करूँगा minus करना ठीक है मेरी बात समझ में आगी मेरे ख्याल से आपको तो यह आ जाएगी जब हम 22 में से 1.5 को minus करेंगे तो यह आ जाएगा 20.5 meter अब मैं इसकी naming कर देता हूँ A B और C ठीक है पहले हमें पता है कि जो A B की height हमने कितनी निकाली है यहाँ पर D और दे देता हूँ A B की height कैसे आएगी A D में से मैं B D को minus करूँगा अब B D को क्यों minus करूँगा क्योंकि जो B D है वो observer की height के equal है क्यों क्योंकि यह आपको दिख रहा होगा parallelogram बन रहा है और एक rectangle की type का दिख रहा है तो rectangle की opposite side होती है वो क्या होती है एक्वल होती है तो जब मैंने A B निकाला तो वो मेरा I A 22 में से 1.5 को minus करके 20.5 ठीक है अब एक और important चीज है हमारे पस E D की value है लेकिन B C की नहीं है तो E D और B C क्या होंगे इक्वल होंगे अभी बता है मैंने parallelogram है और rectangle बन रहा है तो opposite side इक्वल होती है तो ये भी कितना हो जाएगा हमारे पस 20.5 ठीक है अब लेना है triangle A B C in triangle A B C आपके पास कौन कौन सी दो चीजी है एक आपके पास base गिवन है पंडित बदरी परसाद हर हर भोले फिर मैंने बताया था आपको इसके अपर naming कैसे करनी है पहले आपने sign लिखना है cosine लिखना है और 10 लिखना है तो आपको देख लीजे P और B की value पता है तो हम यहां से 10 theta वाला formula लगा लेते हैं क्योंकि हमें h calculate करने की जरूरत नहीं है ठीक है तो आगर मैं 10 theta का formula लिखता हूँ ठीक है ठीक यानि कि theta यहां पर a है तो मैंने a लिखा है तो मैं 10 a कर लेता हूँ P upon B आएगा ठीक P की value कितनी है 20.5 meter B की value भी कितनी है 20.5 meter इससे cancel हो जाएगा तो कितना बच्चे का 1 10 a की value क्या है 1 अब 10 किस theta पर 1 होता है या आपको यह भी पता होना चाहिए कि जो 10 45 degree पर क्या होता है 1 होता है तो यहां पर a की value कितनी हा गई 1 हा गई ठीक है इसकी भी trick है इसकी भी trick है आपको एंगल से याद करने पड़ेंगे ठीक है और उटिक से भी हो जाती है तो आपको पता लग जाएगा कि 10 theta की value 1 कब होती है 45 degree पर होती है तो यह question बहुत ही important question है इस question को ध्यान से देखिए शायद फिर repeat होकर आपको CBC Board Examination में आपको देखने को मिल सकता है आज के लिए इतना ही जैहिन जैवाद